यहां रखी कंगी कहां गई अरे मैं रखना भूल गई भाया जगे बदल के रख दी तो मेर ले मुश्किल होगी मैंने सौरी बोला ना सौरी हाँ अंग्रेज बड़े अंग्रेजी में बात करने लगी अब तो सौरी भी बोल दिया ना कपड़ा मेहनत नहीं करेगा बहन अमें ही मेहनत करने पड़ेगी यह कैसा कपड़ा है एक साल भी ढंग से नहीं चला यह अरे एक अच्छा कपड़ा था वो भी पूरा फट गया भाया तुम फिर से मजाग कर रहे हो अच्छा ऐसा हो गया क्या ठीक है मैं लाता हूँ तुम्हारी फटी शर्ट नहीं मेरा जाकेट पिछली साल तुमने मुझे अपना जाकेट दिया था अब मैं कितनी जग़ टांका मारू भाया एक नया जाकेट मिलेगा तो मुझे अच्छा लगेगा ठीक है, मैं लाता हूँ भूलना मत पैसे लाल कलर मुझे बहुत पसंद है भूल रहे या डॉट जैसा कुछ हो मुझे अच्छा लगेगा भाया भूल लाल हो या काला मुझे तो सब अनिरे जैसा ही लगेगा न बहन चूके समझने में तो तो माहिरा भाया तुम सब जानते हो कैसा लग रहा हूँ मस लग रहे हो आईना दिखाऊं क्या जल्दी जल्दी बोलो कैसा लगा मेरी नजर लग जाएगी मुझे तो नजर उतार तो क्या निकालो निकालो क्यों फाल तू बात करती जा अंदर जा लो बेटा कॉफी पी लो क्या मा शक्कर नहीं है क्या चावल दाल से लेकर इमली नमक तक सब कुछ खरिदना पड़ेगा बेटा ये सब कैसे होगा खरीदेंगे मा ये मरियम मन माता हम पे दया कर दें तो सब कुछ खरीद के लाऊंगा कब लाऊगे मेरी दवा और मेडिसिन्स खतम हुए पूरे चार दिन हो गए है कुछ अच्छा खाने को भी मन कर रहा है लेकिन इस घर में तो कुछ है ये नहीं खाने को और ये कुछ खरीद के लाऊंग भी नहीं रहा है शकल देख अपनी अंदे तू जब ये अपर जाएगा तो इसकी भूत पर कोई नहीं रहेगा मेरे पता नहीं क्या पाप किया मेरे हाथ पिर काम नहीं कर रहे है और फूरी जिन्दगी इसके भरोसे रहूँगा मैं इस दिन ये अंदा हुआ तब से ये सनी मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहा है तुम जिन्दगी में कभी सुखी नहीं रहोगे तुम यहां क्या कर रही हो आप चूप रहो काम पे जाने वाले लड़के को डाट रहे हो यह कलेक्टर की नौकरी करने जा रहा है और तुम इसे बेंट बाजी सिर्वाना करोगी निकम मा कहीं का आप तो चूप हो जाओ उन्हें बोलने दो मा अभी तक मेरे बाबने मुह नहीं खोला था सोच रहा था अब मुझे अच्छा लगा लक्षमी मैं जाकर आता हूं बेंट मर्यम माता आपको ही मेरे बेटे का साथ देना होगा हरे पुर्णिवादी दादी तुम जल्दी आ गई आरे काशी हो हमारे जमिनदार चाहा बाहर से आ रहे हैं कौन रगुपती मालिक कब आ रहे हैं वो पता नहीं मुनी ने बंगले में रखे सब पुराने कपड़े दे दिये अभी जुरुवात किया तो ही साम तक खतम कर सकती हूँ मालिक आते ही मुझे, मुझे ख़बर दे देना दादी साहल में एक बार धोती शट मिलेगा तुम बिल्कुल चिंता मत करो रगुपती साहब आएंगे तो गरीबों की मदद करेंगे और तुझे भी नहीं भूलेंगे उनके आते ही मैं तुझे बता दूंगी ठीक है? ठीक है दादी, मैं चलता हूँ देखके जाना बेटा, देखके हाँ समलके देखके कैसे जाओ हाँ खावे रही हो, तुम नहीं आओगे ऐसा सोच रहा था, कहांगे, मंदिर गई थी, भगवान से क्या मांगा, मुझे नजर मिले या शादी होने के लिए, ओ, दोनों साथ में, तो तुमने बात करने के लिए मननत नहीं मांगी, एक तरह से अच्छा ही हुआ, अगर तुम तुम बात करने लग गई तो मुझे छोड़ दोगी, और तुम्हें कोई और ले जाएगा, ए, हाथ छोड़ो, अभी मैंने क्या कहा, तुम क्यों नाराज हो गई, सुनो तो, हमारी जोड़ी एक दूसरे के लिए ही बनी है, किसे किस के साथ मिलना है, ये बात वो नहीं जानते क्यों कासी, तुमने कावेरी से क्या कहा, वो नाराज क्यों हो रही है, कौन गडेज भाई हो गया, हाँ, मैंने ऐसे ही मजाग किया और ये नाराज हो गई, हाँ, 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 हाँ नहीं तो और किसी के साथ शादी कर लेती है। जो ऐसी बात करते हो तुम। मजाग खर्जा का नीच चलता है। खेलने और मेरा दुख बताने के लिए इसके सिवा मेरा कोई नहीं है। अरे कासी, कैसे हो भाई। ठीक हूँ, आप कैसे हो। आप अपने लोगों के साथ मंदिर जा रहे हो क्या। मान लिया तुम्हें नजर नहीं लेकिन किस ने कहा। जिसकी नजर है भाई ही कहता है। जो कह रहे हैं उन्हें कहने दो यार। वैसे आज तुम बहुत जल्दी आ गए हो। तुम्हारी बस तो आठ बजे की है ना। अभी जाये तो बस पगड़ सकते हैं। भाई कितना टाइम हो गया। तुमने एक दम सरी टाइम बताया काशी भाई। पूरव से दूप माथे पे जोर से लगी है। इसलिए साड़े साथ बजे है। ये कौन है जानते हो। वलाया पेटी का बेटा है। ये बहुत अच्छा गाना गाता है। ये दोनों शादी करने वाले हैं। इसका नाम कावेरी है। ये दोनों तो हमारे गाओं के रोमय जूलिट है। और तुम मैंने लिए गाना लिखकर देने वाले थे। क्या हुआ। हाँ, मैंने तयार कर दिया। आप सुनेंगे। हाँ, सुनाओ फिर। कैसे मैं बताऊ। दिल की ये। ताल सुर बदल रहा है। ये कोन है भाई। ये अपना लड़का है। नया है ना। भीड में मजल लेने के लिए जा रहे हो। आपका नाम खराब कर देगा भाई। मैं बजाता हूँ। ठोल दो उनको। कहां से आ गया। सही से लगाना। हट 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 हट। अलगापुरी डिकर्ट सब खड़े हो जाओ। अलगापुरी नीचे उत्रो। राओं का नाम और सकल से कोई शंबन नहीं। चलो चलो जल्दी चलो। क्या कर रहे हो। बस रोगो बस रोगो गोपाल। गोपाल बस मत निकालो। आओ काशी। तुम्हें केसे छोड़ सकते हैं। चड़ो। अराम से चड़ो। भाया एक अरना को लम किटकिट देना। क्यों काशी। आज आने में देर क्या हो गई। अज फ्राइडे है। मुर्गे ने आवाज नहीं दी इसलिए लेट हो गया। सुनियो ना। इन्हें बेटने के लिए जगा दीजिए। नहीं नहीं उन्हें क्यों तकलीफ देना। भाई तुम मेरी सीट पर आजा। नहीं नहीं तुम आराम से बैट जाओ। मैं ठीक हूँ। सीट मिलने की चिंता मुझे क्यों होने लगी। है मेले एंपी हो क्या। सुनो। काशी। मैंने तुम्हे काताने कि एक कूलिंग ग्लास लाके दूँगा। यह लो में लेके आगे। यह पहन के देखो। आराम से। मैं कैसा लग रहा हूँ। पूरे रजनी कांत लग रहे हैं तुमार। कॉलाई करन पट्टी वाले उतर जाओ। यह बस कहां जा रही है। यह बस शम्शान गार जा रही है चलो चलो ! चलो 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 जाओ। यह परस्नेलिटी काफी है फिल्म में एक्टिंग कर सकते हैं। लफंगा कहीं का किसी भी लड़की को नहीं छोड़ते। क्या हो है उसे मारा क्यों ये बहुत देर से मुझे गूर गूर के देख रहा था क्या गूर के देख रहा था तुम इसे सपोर्ट कर रहे हो तुम्हें कुछ नहीं पता है ये बेचारा देख नहीं सकता ये बेचारा तो गनागा कर अपना गुजारा करता है और तुमने इसे थपड मार दिया कैसी लड़किया तुम? अरे छोड़ो, मुझे नहीं दिखता है ये इसे कैसे मालू कमाल बोला था, सच में मुझे मार कमाल की पड़ी अब तक सिर्फ मेरी नजर ही नहीं थी अब मेरा कान भी रिपेर हो गया सौरी जी, आप चस्मा पहने थी, इसलिए मैं समझ नहीं पाई हाँ, कोई बात नहीं मुझे नजर नहीं है, लेकिन मुझे चश्मे की ज़रूत नहीं है तुमारे हाथों से लाफा पढ़ना भेरी किसमत में लिखा है हे गड़पती बप्पा मौरिया हे गड़पत बप्पा आपको सब तो केवल मौदक ही परसाद में देते हैं लेकिन मेरी तरह आपको कोई भी इडली वड़ा का परसाद नहीं चलाता है आज धन्दा बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए सुनो भाई क्या है? सांबर नहीं दिया सुनो तुमने क्यों इडली है दिया, सांबर नहीं दिया? अबे वहाँ कर क्या रहे हो तुम साइब जी, आप इज़त से बात करिए अब हमेशा सुबस पर मुर्गे की तरह चिलाने लगते हो अच्छा तुमारे चलने के स्टाइल के लिए तुम्हें इज़त चाहिए ये क्या है? चलते समय तुमारा आधा सामान तो नीचे गिर जाता है देख के चलो एई, दुकान का मालिक मैं हूँ या तुम हो ढंग से काम करो नहीं तो डिस्मिस करेंगा बड़ी सेंटरल गॉर्मेट नोकरी है ये मुझे डिस्मिस करेंगे ये नोकरी छड़ूँगा तो दूसरी लग जाओंगा कोई भी नोकरी ना मिलने से तुम यहाँ पर पढ़े रहते हो आदा पेट खाना मिलना भी मुश्किल हो जाएगा मुझे खाना नहीं देंगे भाई बताओ सामर कैसा है बहुत मस्त है अच्छा है आकिर मेरे होटल का सामर है अच्छा तो होगा ही दूसरे होटल में सामर को छूने के लिए सोचते हैं लेकिन यहां पर तो लोटा भर के पीते हैं वैसे हमारे आगे सामर की तो बात ही अलग है आहां, बहुत अच्छा है साब जी एक नट, चली मेरे साथ अब अरे मेरी आग में आग आग पागया सामर में ना चिपकली गर गई है सामर में चिपकली सिर्फ एक चिप के लिए नहीं पुरा का पुरा परिवार एक साथ तो नर खोट गया अरम साथ यह क्या है एक परचे जिसे पानी लिगालते रहते हैं चलो, उत्रो, अरसंपटि वाले जल्दी उत्रो आज, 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 उत्रो, उत्रो, उत्रो ये लिजए यह पैसे आप रखिए है काशी है संभाल के आराम चाहो बपल यह लो लग्की चश्मा किसी को भी मत देना चाहे तो तुम ही पहलो काशी तुम्हें थपड मानने के चकर में उसने तुम्हारा चश्मत और दिया तो बुरा मत मानना दिल पह मत लो भाई मुझे पड़ी मार का अबीबी ता फोग फीज़िए बसको दीरे चला इंशरेंश नीयूं मेरे भास ही नहीं है कि क मैं आट दे फाल दहए काशी है लेक या उसे हां यह इसे निसरी जाओंगा तो आराम्स कोनदोर करेंगा कि invention कौन है छोटू है तुमारा हाथ कौन पकड़ेगा चलो अंदा हो गया चोटू अरे उपर चड़ाएगा क्या चोटू अरे आ रहा हम से चोटू मेरा हाथ छोड़ो मैं कैसे भी आजाओंगा कल मैं मरियमन मंदिर के त्रोहार में चला गया तो बहुत कलेक्शन आया होगा फिर नहीं नहीं करंट कट हो गया था कल गाओंवाले सब मेरे जैसे ही हो गये थे बहुत लड़ाई हुई मुझे घर जाने में भी तकलीफ हो गई थी आदे लोग इसकी तरह हुए होंगे जाओ काशी के लिए चाय लेकर आओ देख के रहे हो तुम काशी आज की पेपर में एक अच्छी कविता लिखके आई है इसके पहले किसी फिल्म में भी नहीं आई है तुम कहो तो मैं पढ़के सुनाओं क्या पढ़ी है ठीक है पढ़क आने लगी है और वो बद्बू असहनि यह थी वुझे समझ मीन है है सुनियों सुनियों दुबारे से बढ़ी है बढ़ी है तालाब के पास बैठ कर तपस्या करते समय वह एक खुप्सूरत परी के बारे में सोच ही रहा था तभी उसे बद्बू आने लगी और वो बद्ब के मूड कराब करती है सुनो जिसमें दिमाग नहीं वो मालिक बन जाता है और जिसमें दिमाग है वो नोकर बनके रह जाते हैं हमारी तरह सच काउं तो मालिक की उपादी मुझे मिलने चाहिए थी यह हमारे देश की बदनसीब है चाह रखके जूटी थाली उठा इज़त से ब अराख